भैया विजयी रथ लगातार जारी है। हमने तो कल ही डिक्लेयर कर दिया था champion champion, India is a champion, India is a champion, India is a champion for everybody. कल की शानदार तस्वीरें आपको दिखाई हैं। देखिए सेलिब्रेशन ऐसा हुआ क्योंकि जीत जो थी वो आश्वस्त थी, टीम इंडिया पूरी तरह से लय में दिखाई दे रही थी। तस्वीरें आपको दिखाते हैं, भव्य तस्वीरें सामने आई हैं। देश के हर कोने में जहां आप नजर डालेंगे सिर्फ सेलिब्रेशन में रंगे हुए तमाम देशवासी आपको नजर आएंगे। सात समंदर पार से आई हैं तस्वीरें। भारत 10 साल बाद T20 विश्व कप के फाइनल में जगह बना चुका है। अब विश्व कप के लिए उसे साउथ अफ्रीका से भिड़ना है। टीम इंडिया के फैंस खुशी में झूम रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं। सबको उम्मीद है कि 10 साल बाद भारत का T20 विश्व कप जीतने का सपना इस बार जरूर पूरा होगा। जिस दूसरी खबर पर आज नजर आएगी वो है अमरनाथ यात्रा की। पहला जत्था आज रवाना हो चुका है, लिहाजा भक्तों का जोश हाई है। तीसरी खबर दिल्ली एनसीआर से good news आई है। आज सुबह सुबह बारिश के बाद शहर पानी पानी हो गया। इन खबरों पर, तीनों खबरों पर हमारी नजर होगी, लेकिन सबसे पहले उस शुभ समाचार की बात करेंगे जो क्रिकेट के मैदान से हम सबको मिली है इंडिया के लिए।
तो शगुफ्ता, कहीं ना कहीं एक डर था कि बारिश हो जाएगी तो कहीं मैच जो है वो रद्द ना हो जाए, लेकिन बारिश बिना कुछ नहीं बिगाड़ पाई यार।
कुछ नहीं, अगर बिगाड़ पा भी पाती, अगर आ भी जाती तब भी हम फाइनल में थे, ये तो पक्का ही था।
फाइनल में तो हम थे, ये तो पक्का ही था। तो मतलब जीत तो अपनी पक्की थी। बारिश ने खलल डाला, मैच को लेकर हाना होती रही, लेकिन अंत भला तो सब भला, वो कहते हैं ना, तो वो कहावत भी है जो हर हिंदुस्तानी की मुराद थी। भारत 10 साल बाद T20 विश्व कप के फाइनल में पहुंच गया। इस फाइनल मंजिल के पड़ाव में जिस तरह भारत ने अंग्रेजों को घुटने टेकने पर मजबूर किया, उसे देखना अद्भुत रहा। भारत के बल्लेबाजों ने शानदार खेला। रोहित और सूर्यकुमार की जोड़ी ने पहले बल्ले से धमाका मचा दिया, फिर कुलदीप, अक्षर और बुमराह ने बॉल से तो समा ही बांध दिया और इसके साथ ही भारत की झोली में वो जीत आ गई जिसका इंतजार 10 बरस से हो रहा था। अंग्रेजों के साथ ये मैच कई मायनों में अहम था। 2022 में अंग्रेजों की वजह से हमारा T20 विश्व कप जीतने का सपना टूटा था। आज हमने उन्हीं अंग्रेजों को हराकर उनका गुरूर तोड़ दिया। गुयाना के प्रोविडेंस स्टेडियम में खेले गए सेमीफाइनल मुकाबले में भारत ने इंग्लैंड को 68 रनों से हरा दिया। सेमीफाइनल मुकाबले में इंग्लैंड को जीत के लिए 172 रनों का टारगेट मिला था, लेकिन उसकी पूरी टीम 16 ओवर और 4 गेंदों में 103 रनों पर ढेर हो गई। और फाइनल मैच में भारत का सामना साउथ अफ्रीका से होगा। तो इस जीत पर कैसे झूम उठे भारत के फैंस, चलिए आपको सुनाते हैं और दिखाते भी हैं।
एकदम बढ़िया मैच था, मतलब पैसा वसूल, unbelievable. India in the finals again, this time 23 के बाद। I think this time we should get the World Cup.
बहुत मजा आया, बहुत अच्छा खेला इंडिया ने and they played like champions. Now hoping South Africa के साथ वापस यही रिपीट करे and I am pretty sure they will. All the best India.
110%, 500%. This team that India has today is most balanced. This is the team that's going to win the tournament.
Match बहुत अच्छा था। हम अभी LA से आए, हम LA Los Angeles आए अभी ये मैच देखने के लिए। अभी ये रिवेंज मैच है, इंग्लैंड को हराना है सब भी, लेकिन इंग्लैंड तो हार गया, we destroyed them. अभी साउथ अफ्रीका का अगला बारी है।
इंडिया यहाँ पे एक विजन के साथ आया था और उस विजन में सबसे बड़ी बात क्या है? भरोसा, believe. The word what we taking believe is going on with us. एक बार भी इंडिया ने पहले गेम से लेकर आखिरी गेम तक टीम चेंज नहीं करी। उसका कारण है, चाहे कोई चल रहा है नहीं चल रहा, उसका उससे कोई लेना देना नहीं है, but the Rohit and the coaches what the believe they showing, we will go with that.
India की जीत से हम बहुत खुश हैं और हम फाइनल भी उठाएंगे और पिछली बार का बदला हमारा पूरा हुआ। भारत माता की जय।
इंडिया बिल्कुल फुल गारंटी से फाइनल उठाएगा और इस बार 2024 T20 world cup का चैंपियन बनेगा।
भाई भरोसा पूरा है क्योंकि फाइनल के लिए अब जो है रास्ता तय हो गया है, फाइनल तक पहुंचेंगे और वर्ल्ड कप जाहिर सी बात है जो सपना है ना वर्ल्ड कप जीतने का वो हमारा होगा। 2022 में जो किया इस बार नहीं करना है। कंसिस्टेंसी दिखी है इस पूरी की पूरी टीम में। तो कैसे भारत ने जीता है सेमीफाइनल का ये महामुकाबला, अब क्या है फाइनल में भारत की जीत की उम्मीदें, बता रहे हैं हमारे सहयोगी विक्रांत गुप्ता। सुनिए जरा।
रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव जी, उन्होंने पूरी टूर्नामेंट में बैटिंग की। इनफैक्ट रोहित के ना बीच में रन नहीं आ रहे थे, बट वो फिर अब कप्तान की पारी, आप ऑस्ट्रेलिया वाला मैच देखें, ये वाला मैच देखें, तो यहाँ पर भी तो शुरू में विकेट गिर गई थी, बट बावजूद उसके फिर रन निकलते रहे निकलते रहे। I think Rohit और राहुल द्रविड़ ने एक बात जो बोली है यहाँ पर लगातार कि हम ये कोशिश कर रहे हैं कि आप ना फंसे ना, अगर कोई बैट्समैन ज्यादा फंसे ना, आपके रन आते रहे, रन निकलते रहे और खुलकर खेलिए। लेकिन 171 रन ना शायद जीतने वाला स्कोर नहीं था, लड़ने वाला था। और मैं इसीलिए बार बार कह रहा हूं कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी लड़ने वाले स्कोर को जीत में तब्दील बॉलर्स ने किया और यहाँ पर भी जीत में तब्दील बॉलर्स ने किया। बैट्समैन आपको मैच जिता सकते हैं, टूर्नामेंट आपको बॉलर जिताएंगे। ये जीत ना आपको एक मौका देती है। और अगर आप फाइनल में देखें, साउथ अफ्रीका इंडिया दोनों टीमें अनबीटन है, बट कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इंडिया फेवरेट रहेगा क्योंकि उन्होंने दो मुश्किल मैचेस जीते हैं, ऑस्ट्रेलिया को हराया, इंग्लैंड को हराया, एंड शायद बारबाडोस में भी थोड़ा सा स्पिनर को मदद मिलेगी। साउथ अफ्रीका की बैटिंग क्वालिटी स्पिनर्स के सामने कैसे खेलेगी उस पर बहुत कुछ निर्भर करेगा।
तो शगुफ्ता, कल के मैच में भले ही बारिश जो है उसने खलल डालने की बहुत कोशिश की, लेकिन कोई फायदा हुआ नहीं। और कल के मैच को देखते हुए तो यही लग रहा था भाई ये रोहित शर्मा ने जो कमाल किया है, मतलब सबकी आंखें टीवी स्क्रीन से हटने का नाम नहीं ले रही थी। लेकिन जब खेल का मौका मिला, भारत ने तेज रफ्तार से जो है रन बनाए। इंग्लैंड से मुकाबला देर रात तक चला, लेकिन दिल्ली में ऐसे तमाम लोग थे जिनकी नजरें मैच पर थी और जैसे ही टीम इंडिया जीती सभी खुशी से झूम उठे।
ये जश्न है भारतीय टीम की जीत का, ये जश्न है भारतीय टीम की इंग्लैंड पे जीत का। और ये जश्न इसलिए भी जरूरी है क्योंकि इसी इंग्लैंड ने भारतीय टीम का सपना तोड़ा था एडिलेड में जब 10 विकेट से इंडिया को हराया था। लेकिन अब भारतीय टीम पहुंच चुकी है फाइनल में और मेरे साथ तमाम वो फैंस हैं जो अभी तक इस बात के लिए परेशान थे कि भारतीय टीम कैसे और कब पहुंचेगी साउथ अफ्रीका के सामने। तो भाई सपना पूरा हो गया, हम पहुंच गए फाइनल में, साउथ अफ्रीका हमारे सामने होगी। लेकिन इस जीत को आप कैसे देखते हैं? क्या ये एक तरफा डोमिनेंस नजर आया आपको?
हाँ, मेरे को तो एक तरफा ही लगा, लेकिन जो इंडिया टीम में पूरे वो फील्डरों ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, बॉलरों ने भी बहुत अच्छा किया, जिस कारण इंडिया टीम ने इनको बहुत जल्दी ऑल आउट किया। शुरू में बैट्समैनों ने भी बहुत अच्छा स्टार्ट दिया था, जैसे रोहित शर्मा, सूर्य कुमार, हार्दिक पांड्या ने भी अच्छा स्टार्ट दिया। आखिरी में जडेजा, इन सब ने अच्छा फिनिश किया, जिस कारण स्कोर हमारा अच्छा था। और साथ में बॉलिंग टाइम जब अक्षर पटेल ने विकेट लेना स्टार्ट किया तो उसी के साथ बुमराह ने भी उनको अच्छा सपोर्ट किया विकेट में, जिस चक्कर में लगातार विकेट गिरते गए गिरते गए। इस चक्कर में इंडिया ने जल्दी ऑल आउट किया।
अब वर्ल्ड कप आ रहा है, वर्ल्ड कप आ रहा है, आप पहुंच गए हो फाइनल में, तो अब ये बताओ वर्ल्ड कप आ रहा है?
हाँ, वर्ल्ड कप तो आएगा ही, क्योंकि अब साउथ अफ्रीका है तो साउथ अफ्रीका इंडिया, हमें तो ये लगता है कि अब इंडिया वर्ल्ड कप जरूर जीतेगी।
बिल्कुल आ रहा है, कॉन्फिडेंस।
हम तो पूरा सपोर्ट कर रहे हैं इंडिया को ही कि इंडिया वर्ल्ड कप की ट्रॉफी उठाएगी उठाएगी।
चलिए ये उठाएगी ट्रॉफी। आपको क्या लगता है वर्ल्ड कप जीत रहे हैं हम?
हाँ, मेरे को ये लगता है कि हम वर्ल्ड कप जरूर जीतेंगे, क्योंकि साउथ अफ्रीका वैसे मतलब बहुत कमज़ोर टीम भी नहीं है, लेकिन हम हमारी इंडिया से बहुत कमज़ोर है, इसलिए हम जरूर वर्ल्ड कप जीतेंगे।
चलिए ये देखिए, यही होता है कॉन्फिडेंस भारतीय टीम के लिए। कुछ सीनियर मेंबर्स भी हैं यहाँ पर। साउथ अफ्रीका पहली बार जो है पहुंची है फाइनल में और भारत के पास काफी अनुभव है। इस लिहाज से अगर देखा जाए तो कितने हम नजदीक हैं ट्रॉफी के?
हम ट्रॉफी के बिल्कुल नज़दीक हैं और जहां तक मैं कह रहा हूं कि ये जो फाइनल मुकाबला होगा इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका, इसमें इंडिया का पलड़ा पूरा भारी है। और जिस तरीके से इंडियन टीम परफॉर्म कर रही है, जैसे आज आपने देखा रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव ने कितनी सूझबूझ के साथ इस पिच पे बैटिंग करी और रिजल्ट आपके सामने है कि हम मैच जीत चुके हैं और फाइनल में प्रवेश कर चुके हैं। तो मेरा ये मानना है कि 100% ये ट्रॉफी इंडिया में आ रही है। We cheers for India.
100% ये ट्रॉफी इंडिया में आ रही है और हम भी उम्मीद यही करते हैं कि भारतीय टीम जिस तरह से अभी तक इस टूर्नामेंट में प्रदर्शन करते आ रही है, यही प्रदर्शन लगातार बदस्तूर जारी रहे और भारतीय टीम जब लौटे तो वो ट्रॉफी के साथ लौटे और इसी तरह का जश्न यहाँ और पूरे विश्व में भारतीय टीम के लिए बनता रहे। दिल्ली से नितिन श्रीवास्तव।
क्या बात है, क्या शानदार तस्वीरें सामने आ रही हैं। हर तरफ सेलिब्रेशन का मूड है, सबको हराना है, वर्ल्ड कप भैया घर लाना है, ये हम आश्वस्त हो चुके हैं। इंग्लैंड पर लगान वसूल जीत के बाद अब फाइनल की बारी है, सामने है साउथ अफ्रीका। अब देखिए, ये समझिए कि दोनों ही टीमें तो पूरी तरह से अनबीटन टीम्स हैं। वर्ल्ड कप इतिहास में पहली बार साउथ अफ्रीका फाइनल खेल रही है। साउथ अफ्रीका ने अपने ऊपर लगे चौकर्स के टैग को उतार फेंका है। इससे पहले साउथ अफ्रीका नॉकआउट मुकाबले में हार जाती रही है। ऐसे में फाइनल मुकाबला बेहद इंटरेस्टिंग होने वाला है। वजह यह है कि साउथ अफ्रीका किसी भी कीमत पर विश्व कप हासिल करने का मौका गंवाना नहीं चाहेगी। तो टीम इंडिया के पास T20 में ऐसा सुनहरा मौका 10 साल के बाद आया है।
तो क्रिकेट के जानकार मान रहे हैं कि इस बार बाजी भारत के हाथ लगेगी। इसकी वजह है आंकड़े। दोनों टीमों के प्रदर्शन की अगर हम बात करें तो अब तक T20 मुकाबले में भारत और साउथ अफ्रीका के बीच 26 मैच हुए हैं, जिसमें टीम इंडिया ने 14 मुकाबले जीते हैं और साउथ अफ्रीका के हाथ केवल 11 जीत लगी है। मतलब आंकड़ों की पहली बाजी भी भारत के नाम है और ये आंकड़े कई लिहाज से अहम है। ये आंकड़े दिखाते हैं कि मनोवैज्ञानिक लिहाज से भारत हमेशा दक्षिण अफ्रीका पर भारी रही है।
अब देखिए, आंकड़ों का गणित ये कहता है कि सारे के सारे आंकड़े जो है इंडिया को ही फेवर कर रहे हैं। अब हमने T20 मुकाबलों की बात की, अगर केवल T20 विश्व कप की बात की जाए तो अब तक दोनों टीमों के बीच में 5 मुकाबले हुए हैं, जिसमें टीम इंडिया ने 3 और साउथ अफ्रीका ने 2 जीत अपने नाम की। यहां भी टीम इंडिया का आंकड़ा साउथ अफ्रीका से साफ तौर पर बेहतर ही नजर आता है। देखिए जरा इन आंकड़ों को समझिए, आप समझ पाएंगे कि इंडिया हर लिहाज से साउथ अफ्रीका से गेम में बेहतर आपको नजर आएगा।
तो क्रिकेट की बात तो हमने कर ली, अब बात अमरनाथ यात्रा की, जिसका पहला जत्था आज रवाना हो गया।
अब देखिए, बाबा बर्फानी के दर्शन करने के लिए हर साल होने वाली अमरनाथ यात्रा की शुरुआत हो चुकी है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने सुबह 4:30 बजे श्रद्धालुओं के पहले जत्थे को झंडी दिखाकर जम्मू के बेस कैंप से रवाना किया।
का सामना न करना पड़े। बालटाल से अशरफ वानी और रामबन से रफीक रसूल के साथ रिपोर्ट।
भक्तों का ये जत्था दोपहर 2 बजे दक्षिण कश्मीर के पहलगाम और मध्य कश्मीर के बालटाल पहुंचेगा। सुरक्षा की बात की जाए तो जम्मू कश्मीर पुलिस की सुरक्षा विंग ने जम्मू में अमरनाथ बेस कैंप के आसपास के इलाके में 3 स्तरीय सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम कर दिए हैं।
वैसे तो हर साल ही इस यात्रा आज तक
भगवती नगर इलाके में बेस कैंप शिविर के लिए 3 स्तरीय सुरक्षा के इंतजाम कड़े हैं।
रामबन से रसूल
जम्मू शहर में लॉजमेंट और रजिस्ट्रेशन सेंटर भी कड़ी सुरक्षा के घेरे में है। साथ ही पुलिस ने इस हाईवे पर सुरक्षा बलों की तैनाती की है, जहां से हर दिन यात्री गुजरेंगे।
रजिस्ट्रेशन के लिए बैंक और जरूरी डॉक्यूमेंट।
की जानकारी अपने साथ रखते हैं ताकि अचानक।
समय हम मौजूद हैं जम्मू में स्थित श्री अमरनाथ यात्री निवास भवन के बाहर और यात्रियों का जो पहला जत्था है वो कश्मीर घाटी की तरफ रवाना हो चुका है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक एक करके जो वाहन है वो यहाँ से निकल रहे हैं। यात्रा के पहले जत्थे को यहाँ पर जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने अभी थोड़ी देर पहले झंडी दिखाई और अब एक एक करके जो श्रद्धालु जो है निकल रहे हैं यहाँ पर अपने वाहनों में, खासा उत्साह देखा जा सकता है। और जो जानकारी मिली है कि पहले जत्थे में लगभग 4500 श्रद्धालु जो है कश्मीर घाटी की तरफ जा रहे हैं। कल सुबह यात्रा जो है विधिवत तौर पर शुरू हो जाएगी दोनों मार्गों से, पहलगाम मार्ग से भी और बालटाल मार्ग से भी। ये जो श्रद्धालु हैं आज दोपहर तक कश्मीर घाटी पहुंच जाएंगे। और पूरे जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग की अगर हम बात करें तो सुरक्षा के कड़े इंतजाम हैं। सीआरपीएफ हो, जम्मू कश्मीर पुलिस हो, भारतीय सेना हो, अर्धसैनिक बल हो, भारी संख्या में तैनात हैं। और यहाँ पर आप देखिए कि श्रद्धालुओं में कितना उत्साह है, हर्षोल्लास है, प्रसन्नता की आप अनुभूति देखिए। बम बम भोले का जय घोष हो रहा है और यात्रियों का पहला जत्था अब कश्मीर घाटी की तरफ रवाना हो चुका है। और कल से विधिवत तौर पर ये जो वार्षिक श्री अमरनाथ जी यात्रा है इसकी शुरुआत हो जाएगी दोनों मार्गों से, पहलगाम से भी और बालटाल से भी। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज कुमार के साथ मैं सुनील भट्ट, जम्मू, जीएनटी।
अमरनाथ यात्रा के लिए तड़के जम्मू से शिव भक्तों को पहला जत्था जो है वो रवाना हो चुका है। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने हरी झंडी दिखाकर सुरक्षित और सफल यात्रा की कामना की। इस यात्रा के लिए सुरक्षा के भी जबरदस्त इंतजाम किए गए। ये यात्रा दो रूटों से तय जो है वो होती है। पहली पहलगाम से शुरू होती है तो दूसरी बालटाल से शुरू होती है। इसके बारे में हम बताएंगे। हम आपको इस रिपोर्ट में ये भी बताने जा रहे हैं कि आप ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करवा सकते हैं।
बाबा बर्फानी के भक्तों का उत्साह देखते ही बन रहा है। जयघोष लग रहे हैं। बाबा के अलौकिक दर्शन का उमंग है। इस साल भक्तों के लिए सुविधाएं भी उत्तम है। कई जगहों पर यात्रियों के ठहरने का विशेष इंतजाम किया गया है। श्रीनगर हो या कठुआ या पहलगाम का नुनवान बेस कैंप, हर जगह यात्रियों के लिए शानदार व्यवस्था की गई है।
भारी मात्रा में श्रद्धालु आ रहे हैं, तो यात्रा में हमने 12 काउंटर इस बार वहाँ पे लगाए हैं। उसके अलावा लखनपुर में ही हमारा एक वाटर प्रूफ टेंट है जहाँ पे 500 यात्री ठहर सकते हैं। यात्रियों के लिए 24 घंटे चलने वाला लंगर है वहाँ पे, टॉयलेट बाथरूम की फैसिलिटी है। एक छोटा हॉस्पिटल भी हमने वहाँ पे लगाया है जो कि 5 बेड का हॉस्पिटल है, जो कि एक क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल भी कन्वर्ट हो सकता है। सारी दवाइयाँ वहाँ पे हैं।
अमरनाथ यात्रा के लिए ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन भी हो रहे हैं। ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले श्रद्धालुओं को जम्मू रेलवे स्टेशन के सरस्वती धाम से टोकन लेना होगा। पहले श्रद्धालुओं का मेडिकल चेकअप किया जाएगा, उसके बाद ही टोकन जारी किया जाएगा। आम श्रद्धालुओं और साधु संतों के लिए अलग अलग रजिस्ट्रेशन सेंटर बनाए गए हैं। ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन सेंटर के वैष्णो धाम, पंचायत भवन महाजन जाना होगा। वहीं साधु संतों के लिए eKYC centre, railway station, RFID और बेस कैंप भगवती नगर में रजिस्ट्रेशन सेंटर बनाए गए हैं। इसके बाद भक्त अपनी यात्रा शुरू कर सकते हैं। बाबा अमरनाथ की गुफा तक जाने के दो रास्ते हैं। सबसे पुराना रास्ता है जम्मू कश्मीर से पहलगाम होते हुए जम्मू से करीब 15 किलोमीटर और श्रीनगर से 96 किलोमीटर दूर है पहलगाम। यहाँ से पवित्र गुफा करीब 46 किलोमीटर दूर है। इस रास्ते से अमरनाथ धाम की यात्रा 5 दिन में पूरी होती है। पहलगाम से पवित्र गुफा तक के हर पड़ाव के साथ जुड़ी है भगवान शिव की अमर कथा। पहलगाम में शिव ने छोड़ा अपना वाहन नंदी। अमरनाथ यात्रा जिस पहलगाम से शुरू होती है उसके बारे में पौराणिक मान्यता है कि देवी पार्वती को अमर कथा सुनाते वक्त भगवान शिव ने अपने वाहन नंदी को इसी स्थान पर छोड़ा था। पहलगाम से 16 किलोमीटर दूर है चंदनवाड़ी। चंदनवाड़ी में शिव की जटा से दूर हुए चंद्रमा। कहते हैं कि इसी जगह भगवान शिव ने अपनी जटा से चंद्रमा को अलग किया था, जिससे इस जगह का नाम पड़ा चंदनवाड़ी। चंदनवाड़ी से 16 किलोमीटर दूर है शेषनाग। शेषनाग में शिव ने त्यागा गले का हार। यहाँ महादेव ने अपने गले के हार शेषनाग को छोड़ दिया था। शेषनाग से 4.6 किलोमीटर आगे है महागुन पर्वत। महागुन पर्वत पर शिव ने रोका गणेश को। पौराणिक मान्यता है कि महादेव ने अपने बेटे गणेश को इसी स्थान पर ठहरने का आदेश दिया था। महागुन पर्वत से 6 किलोमीटर दूर है पंचतरणी। पंचतरणी में पंच महाभूतों से मुक्ति। मान्यता है कि यहाँ आकर भगवान शिव ने पंच महाभूतों यानी धरती, अग्नि, जल, वायु और आकाश को खुद से अलग कर दिया था और सबसे मुक्त होकर भगवान शिव पहुंचे थे इस निर्जन गुफा में, जहां उन्होंने देवी पार्वती को सुनाई थी अलौकिक अमर कथा। अमरनाथ की पवित्र गुफा तक पहुंचने का दूसरा रास्ता बालटाल का है। बालटाल के रास्ते अमरनाथ यात्रा करने के लिए श्रद्धालुओं को जम्मू से श्रीनगर और फिर सोनमर्ग होते हुए बालटाल पहुंचना होता है। बालटाल के बेस कैंप से पवित्र गुफा की दूरी है 14 किलोमीटर। बालटाल के रास्ते अमरनाथ यात्रा सिर्फ एक दिन में पूरी हो जाती है, लेकिन बालटाल का रास्ता जितना छोटा है उतना ही मुश्किल। पहाड़ पर सीधी चढ़ाई चढ़कर इस रास्ते बाबा बर्फानी तक वही पहुंच सकता है जो शारीरिक रूप से पूरी तरह फिट हो। रास्ता चाहे जितना भी लंबा हो, जितना भी मुश्किल हो, लेकिन साल में एक बार बाबा बर्फानी जब अपनी इस दिव्य गुफा में प्रकट होते हैं तो लाख मुसीबत सहकर भी भोलेनाथ के दर्शन करने भक्त पहुंच ही जाते हैं। Bureau report, good news today.
तो बुलेटिन में अब बात बारिश ही कर लेते हैं, जिसने आज दिल्ली में हद ही कर दी है। हाल ये हो गया है कि सड़कों पर पानी भर गया है, लोग ट्रैफिक जाम में फंस गए हैं, मोहल्ले और बस्तियां इस वक्त डूबी नजर आ रही हैं। तो आपके सामने ये तीन तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। ये तस्वीरें बता रही हैं कि बादलों ने दिल्ली में कैसी जबरदस्त एंट्री ली है। सुबह सुबह बारिश के बाद इस वक्त दिल्ली जैम से जूझ रही है, लोग पानी में फंसे हुए हैं। हालांकि इन बादलों का दिल्ली वालों ने लंबा इंतजार किया है, लेकिन जिस तरह से बादल दिल्ली में बरसे हैं, लोग यही कह रहे हैं कि बादलों ने तो भाई हद कर दी। तो आप देख सकते हैं तीन तस्वीरें आपके सामने कि किस तरह से दिल्ली जो है वो पानी से सराबोर हो गई है। जो ट्रक्स हैं वो पानी में आधे डूबे नजर आ रहे हैं और सड़कों पर भी जो है वो काफी पानी भर चुका है। भले ही हमें मानसून का इंतजार तो बेसब्री से था, लेकिन इस तरह से नहीं कि आप जो हैं इस बारिश से परेशान हो जाएं। लोग जो हैं सुबह से ही ट्रैफिक जाम में फंसे हुए हैं। सुबह 4 बजे से लगातार बारिश हो रही है और अब हाल ये है कि दिल्ली आधी जो है वो डूबी नजर आ रही है। तो ये तस्वीरें आपके सामने दिल्ली एनसीआर की और मूलचंद की तस्वीर। पहली तस्वीर आप देख सकते हैं कि मूलचंद से आई है, दूसरी तस्वीर मिंटो रोड की है और तीसरी तस्वीर जो है वो कश्मीरी गेट में है, जहां यातायात जो है वो काफी प्रभावित हुआ है। लोग जो है ट्रैफिक जाम में फंसे हुए हैं। ट्रेन्स भी इस वजह से काफी लेट हो गई हैं, कई फ्लाइट्स जो हैं वो रद्द हो गई हैं।
अब देखिए, राहत आई है तो जाहिर सी बात है कि आफत भी साथ में लेकर आएगी। ये 8 तस्वीरें अलग अलग इलाकों की तस्वीरें जो साफ तौर पर एक ही कहानी बयां कर रही हैं कि देखिए, राहत वाली बारिश तो आई, लोगों को गर्मी से राहत जरूर मिली, निजात मिली, लेकिन साथ ही साथ दिक्कतों और परेशानियों का दौर भी लोगों के लिए शुरू हो गया। दुआएं की जा रही थी कि कब बादल बरसेंगे और बरसे तो ऐसे बरसे कि साथ में आफत भी अपने साथ लेकर आ गए। जहां भी आप नजर दौड़ाएंगे सिर्फ और सिर्फ पानी ही पाएंगे। अब सुबह लोग निकले तो हैं, घरों से निकले हैं दफ्तर पहुंचने के लिए, स्कूल जाने के लिए बच्चे निकले होंगे, लेकिन परेशानियां देखिए, जहां भी आप नजर दौड़ाएंगे आपको सड़कों पर सिर्फ पानी भरा हुआ नजर आएगा। अब देखिए, दिल्ली एनसीआर में हर तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। मानसून की पहली बारिश लोगों के लिए राहत के साथ साथ दिक्कतें लेकर आ गई हैं। भारी बारिश के बाद सड़कें लबालब पानी से भर गई हैं। दिल्ली एयरपोर्ट टर्मिनल 1 का हाल देख लीजिए जरा, ये तस्वीरें आपके सामने। पार्किंग की छत गिरने से काफी नुकसान पहुंचा है। पहले तो किसी ने सोचा नहीं होगा कि ये हुआ, अब हुआ तो उसके बाद परेशानी और बढ़ गई। टर्मिनल 1 से उड़ान अस्थायी रूप से रोक दी गई है। एहतियात के तौर पर चेक इन काउंटर को रोक दिया गया है। मौके पर दमकल की गाड़ियां रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी हैं। अब तक कुल 28 उड़ानें प्रभावित हुई हैं। खराब मौसम है तो उसकी वजह से रात 12 बजे से अभी तक कुल 28 फ्लाइट्स कैंसिल कर दी गई हैं, जबकि 12 पहुंचने वाली फ्लाइट्स भी प्रभावित हुई हैं। हादसे के बाद अब सब कुछ नॉर्मल करने की कोशिश लगातार जारी है। एयरपोर्ट से पानी हटाने का काम भी यहां पर लगातार किया जा रहा है।
तो बारिश के बाद कैसे जाम में फंसी है दिल्ली, इसकी तस्वीरें भी आपको दिखाते हैं।
इस वक्त हम आईटीओ चौराहे पर मौजूद हैं और आप देखिए यहाँ की तस्वीरें हम दिखा रहे हैं कि किस तरीके से पहली बारिश में ही ये पूरा इलाका आप देख सकते हैं। आईटीओ जो मेन रेड लाइट वाला इलाका है वो पानी पानी हो गया है। चारों तरफ आपको पानी नजर आएगा, दोनों तरफ रोड के, और उन पानी के सामने लोग फंसे हुए हैं, गाड़ियों से अपने फंसे हुए हैं, क्योंकि अंदर की तस्वीरें वो देख रहे हैं। जो यहाँ खड़े हैं वो अंदर की तस्वीरें देखिए। सामने आपको एक मारुति पहले गाड़ी दिखेगी, उसके अंदर आपको दूसरी गाड़ियां फंसी दिखेंगी। जो इस पानी को पार करने की अपनी गाड़ी से कोशिश किया उसकी गाड़ी अंदर ही फंस गई, क्योंकि पानी इतना ज्यादा है कि वो गाड़ी के अंदर, गाड़ी के इंजन तक पहुंच गया और उसके बाद नतीजा ये हुआ कि गाड़ी बंद पड़ गई। इस वजह से उन गाड़ियों के हालात देख करके लोग दूसरे तरफ ही रुक गए हैं और आगे जाने के बारे में लोग नहीं सोच रहे हैं। और आईटीओ चौराहा ये वो इलाका है जहां पर कुछ ही देर में जब थोड़ा सा दिन और होगा तो लोगों की यहाँ पे अच्छी खासी ट्रैफिक पहुंचती है। और अभी की ये तस्वीर है, क्योंकि आगे पानी होने की वजह से ये पूरा रास्ता जो है वो ब्लॉक हो गया है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको ट्रैफिक नजर आएगा इस पूरी रोड पर। अब आगे जब निकलने का रास्ता नहीं है, वहां पर कोई उन्हें आप देखिए जो रेड लाइट है वहां पर लोगों को अंदाजा नहीं है कि आखिर लोग रॉन्ग साइड कुछ लोग क्यों जा रहे हैं। ऐसे में लोग परेशान हो रहे हैं और चौराहे पर धीरे धीरे लोगों की भीड़ बढ़ती चली जा रही है। कैमरामैन कुंज बिहारी के साथ हिमांशु मिश्रा।
देखिए, दिल्ली में बारिश ने गर्मी और उमस से थोड़ी सी राहत तो दे दी है, लेकिन तेज बारिश की वजह से कई जगह जल भराव जैसे हालात पैदा हो गए हैं। बारिश का ये मौसम आपको परेशान ना करे, इसके लिए कुछ सावधानियां बरतनी आप सबके लिए जरूरी हो जाती हैं, समझिए उसको। अगर देखिए मौसम खराब है, हम सभी जानते हैं कि मौसम खराब है, बिजली कड़क रही है, तो बेहतर है कि घर में ही रहिए, बाहर मत निकलिए। बारिश के दिनों में घर से निकलते वक्त साथ में आपको छाता जरूर लेना है। ट्राई कीजिए, घर से किसी काम के लिए आपको निकलना है तो हाथ में एक छाता जरूर ले लीजिए। अपने रूट, जो आपका रास्ता होगा, वहां पर पहले से आपको नॉलेज होनी चाहिए कि जल भराव होने वाला है या नहीं, उसके बारे में आप पता कर लीजिए स्थिति कैसी है। घर से अतिरिक्त समय लेकर आपको निकलना होगा। कहीं जाने के लिए डेस्टिनेशन पर पहुंचना है तो आपको पता होना चाहिए कि 1 घंटा लगना है तो 1.5 घंटा पहले निकल जाइए। ट्रैफिक जैम पर भी नजर आपको रखनी है कि जिस रूट से आप जा रहे हैं वहां पर ट्रैफिक जैम की दिक्कत किस तरह से होने वाली है। जैम से बचने के लिए रूट को आप डाइवर्ट भी कर सकते हैं, यानी जिस रास्ते से आप जा रहे हैं अगर आपको पहले से मालूम चल गया है कि यहाँ पर ट्रैफिक जैम होने वाला है तो अपने रूट को वहां से बदल दीजिए, किसी और रास्ते से जाइए। जल भराव में कार लेकर ना जाएं, क्योंकि बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आप यहां पर जाकर फंस जाएंगे। लंबी यात्रा पर जाने से भी आपको यहां पर बचना चाहिए।
तो जब बारिश हो रही हो और बारिश के दिनों में अपनी कार का ख्याल रखना भी भाई बेहद जरूरी है। जी हाँ, अगर कहीं जल भराव है तो वहां कार ले जाने से बचें। पानी में कार बंद हो जाए तो स्टार्ट करने की कोशिश ना करें, ऐसा करने से इंजन खराब हो सकता है। ब्रेक ऑयल और हैंड ब्रेक जो है दुरुस्त रखें, हेडलाइट्स और फॉग लैंप ठीक रखें, पुराने टायर फौरन बदल लें, डिफॉगर से शीशे साफ रखें, कार में टूल किट और फर्स्ट एड बॉक्स रखें, कार में छाता और टॉर्च जरूर रखें। रोड पर पानी जमा हो जाए तो कार की रफ्तार कम रखें, कार में पानी आ जाए तो इंजन फौरन बंद कर दे।
और चलिए, क्या सावधानी आपको बरतनी है वो तो आपने समझ लिया। सिक्किम के हालात दिखाते हैं। सिक्किम में बारिश से बिगड़े हालात के बीच में सेना के जवान हालात को संभालते हुए नजर आ रहे हैं। इस दौरान कई जगह एकदम कम वक्त में पुल भी बनाए जा रहे हैं। त्रिशक्ति कोर के जवानों ने खराब मौसम के बीच में महज 72 घंटे में ही एक पुल का निर्माण कर दिया।
सिक्किम में बारिश और बाढ़ से हुई तबाही के बाद जिंदगी को पटरी पर लाने की कवायद जारी है। कई इलाकों में सड़क मार्ग बाधित है, जिन्हें चालू करने के लिए सेना अपनी पूरी ताकत झोंके हुए है। इंडियन आर्मी की त्रिशक्ति कोर के इंजीनियरों ने जाबाजी दिखाते हुए डिक्चुक सांगलंग सड़क पर महज 72 घंटे में बेली ब्रिज बना डाला। 40 फीट लंबा पुल बनाने का काम 23 जून को शुरू हुआ था, जिसे चुनौतीपूर्ण मौसम के बीच महज 72 घंटे में सेना के जवानों ने तैयार करके दिखा दिया। सामान्य हालात बहाल करने में बीआरओ और स्थानीय प्रशासन की मदद से त्रिशक्ति कोर के सेना इंजीनियरों ने इस पुल को बनाया है। ये पुल डिक्चुक से सांगलंग से चुंगथांग की ओर वाहनों के आवागमन को सक्षम करने के लिए ये एक अहम कड़ी है। इसके बन जाने से मंगल जिले के प्रभावित लोगों को इलाज समेत बुनियादी जरूरतों को पूरा करने में काफी मदद मिली। 11 जून से हो रही बारिश ने उत्तरी सिक्किम को काफी नुकसान पहुंचाया है। यहां बिगड़े हालात के बाद सेना रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी है, साथ ही आवागमन की बहाली के लिए भी खूब मशक्कत कर रही है। बाढ़ और लैंडस्लाइड के चलते उत्तरी सिक्किम के कई इलाकों का सड़क संपर्क टूट गया है। कई सड़कों में दरारें पड़ गई हैं। इन मार्गों को फिर से बहाल करने में सेना पूरी शिद्दत से जुटी हुई है। हाल ही में इंडियन आर्मी की त्रिशक्ति कोर के इंजीनियरों ने एक तेज बहाव वाले नदी के ऊपर स्पेशल ब्रिज का निर्माण भी कर डाला था, जिसका वीडियो भी सामने आया था। इस वीडियो में दो जवान जान हथेली पर लेकर ब्रिज बनाते हुए नजर आते हैं। 48 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद 150 फीट लंबा सस्पेंशन ब्रिज बनकर तैयार हो गया था।
और अब त्रिशक्ति कोर के जवानों ने 72 घंटे में 70 फीट लंबा बेली ब्रिज बना दिया है। Bureau report, good news today.
Mumbai में मानसून दस्तक दे चुका है, बारिश भी अच्छी हो रही है। इस वक्त कई लोग घूमने के लिए मरीन ड्राइव का रुख कर रहे हैं। ऐसे ही एक महिला मरीन ड्राइव गई थी, लेकिन 60 साल की वो महिला समंदर में गिर गई। भला हो उन दो पुलिस वालों का जो वहीं ड्यूटी पर तैनात थे। उन्होंने फौरन समंदर में छलांग लगाई और महिला को बचा लिया।
मुंबई के मरीन ड्राइव में चल रहे इस रेस्क्यू ऑपरेशन को देखिए। पुलिस वाले समंदर में गिरी महिला को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। नीचे दो कांस्टेबल मौजूद हैं जो महिला को ऊपर की ओर धकेल रहे हैं और ऊपर मौजूद पुलिसकर्मी उन्हें रस्सी से खींचने की कोशिश कर रहे हैं। और ये देखिए, अब महिला सुरक्षित है, बदहवास है, हैरान और परेशान। महिला को पुलिस वालों ने गाड़ी में बिठाया और अस्पताल पहुंचाया। दरअसल मुंबई के माटुंगा की रहने वाली करीब 60 साल की स्वाति कनानी मरीन ड्राइव घूमने आई थी। उस वक्त मुंबई में काफी बारिश हो रही थी और हाई अलर्ट की चेतावनी भी थी। दोपहर के करीब 2:45 बजे जब हाई टाइड में समंदर की लहरें आसमान छू रही थी तो स्वाति कनाकी का पैर फिसल गया और वो करीब 20 फीट नीचे समंदर में गिर गईं। उस वक्त वहां मरीन ड्राइव पुलिस स्टेशन के दो कांस्टेबल किरण ठाकरे और अनोल दहीफले मौजूद थे। उन्होंने अपनी जान की परवाह नहीं की और बिना एक सेकंड गंवाए समंदर में कूद गए और महिला को सुरक्षित बचा लिया।
सर, पहले आपसे समझना चाहेंगे कि क्या हुआ एग्जैक्टली, क्या किस तरह की घटना, आप खुद पानी में सही समय पर कूदे और उस लेडी को निकाला।
नहीं, हमारी ड्यूटी यहाँ इसी लगाई गई है कि कोई अगर नीचे ना जाए, हम उनको मना करते हैं मत जाइए, पर देखने वाले लोग मानते नहीं, फिर भी वो चले गए। तो हमने कुछ सोचा नहीं उस टाइम कि हम वापस आएंगे नहीं, हमने सीधा नीचे जंप लगा के उनको निकालने की कोशिश की है।
आप मौसम विभाग भी लगातार लोगों को वार्निंग देते रहता है, लेकिन उसके बावजूद भी लोग सुनते नहीं। आपने देखा यहाँ पर आज कितने लोग आए हैं और आप सीनियर सिटीजन लेडी को भी आपने रेस्क्यू किया। किस तरह की दिक्कतें थी उनको रेस्क्यू करने में, पहले वो बताइए।
रेस्क्यू में वो लाटें आती थी, इसकी वजह से वो दो तीन हमने तुरंत उड़ी मारी अंदर और उनको निकालने की कोशिश की और हम उनमें सफल रहे। हमने सोचा नहीं क्या होगा आगे का, लेकिन उनको निकालना हमारा मकसद था, वो हमने वो हुआ, तय हुआ, ठीक है।
ऐसे में तो आपकी जान भी जा सकती थी, लहरें बहुत तेज चल रही है, आप मुंबई की बारिश तो जानते ही है।
सर, जान जा सकती, वर्दी इसीलिए पहनी हमने, हमारा कर्तव्य है लोगों की जान बचाना, उनकी सेफ्टी करना, इसलिए हमारी जान का हमने परवाह नहीं की है।
सर, बागुल सर जो कि सीनियर इंस्पेक्टर है मरीन ड्राइव पुलिस स्टेशन के, सर आप क्या कहना चाहेंगे? आपके दोनों सिपाही अपनी जान की परवाह ना करते हुए कूद गए और वो लेडी सुरक्षित है, उनको अस्पताल भेजा गया है इलाज के लिए।
नहीं, ये हमारा ठाकुर और दहीफड़े जी, इन्होंने सचमुच अपनी जान जोखिम में डाल के इन्होंने उस महिला को बचाया है। हाई टाइड चल रहा है और काफ़ी बड़ी ऊंची ऊंची लहरें उठ रही है और कट्टे के ऊपर बैठने की वजह से बारिश भी चल रही है और कट्टे के ऊपर बैठने के बाद वो फिसल गई और जिसकी वजह से पानी में वो गिर गई थी, लेकिन उन्होंने अपनी जान जोखिम में डाल के इन्होंने बचाया है, बहुत बड़ा काम किया है।
रेस्क्यू ऑपरेशन तो सफल रहा, लेकिन बारिश के वक्त समंदर किनारे घूमने आने वाले लोगों को सावधान रहने की हिदायत भी दी गई। अब गुजरात के नखतराना की ये तस्वीरें ही देख लीजिए। भारी बारिश की वजह से सड़क दरिया बन गई थी। बहुत तेज बहाव के साथ पानी आ रहा था। ऐसे में भी एक बाइक सवार ने सड़क पार करने की दुस्साहस की, लेकिन जैसे ही वो पानी के तेज बहाव के बीच पहुंचा तो उसकी हेकड़ी निकलने लगी। लेकिन लोगों ने अपनी जान की परवाह ना करते हुए बाइक सवार को बचा लिया और बाइक को भी उसे खींचकर किनारे ले आए और बाइक सवार की जिंदगी बच गई। मुंबई से देव कोटक और गुजरात के नखतराना से अतुल तिवारी के साथ bureau report, good news today.
और चलिए शुभ समाचार में फिलहाल के लिए इतना ही।
और देश और दुनिया की तमाम पॉजिटिव न्यूज के लिए आप बने रहिए good news today पर।